न्यून न्यूनतम समर्थन मूल्य MSP, खरीद मूल्य, प्रोक्योरमेंट प्राइस एंड जारी कीमतें issue price. We will discuss on न्यूनतम समर्थन मूल्य, MSP, खरीद मूल्य, प्रोक्योरमेंट प्राइस और जारी कीमतें इशू प्राइस, इन तीन पॉइंट्स पर हम लोग डिस्कस करेंगे। तो सबसे पहले हम देखते हैं कि अर्थव्यवस्था में जो न्यूनतम समर्थन मूल्य है, जब कोई फसल उत्पादन करता है किसान, तो किसानों के लिए सरकार न्यूनतम समर्थन मूल्य की घोषणा करते हैं। और न्यूनतम समर्थन मूल्य का तात्पर्य होता है कि अर्थव्यवस्था में ये एक ऐसा प्राइस होता है, न्यूनतम समर्थन मूल्य का तात्पर्य अर्थव्यवस्था में एक ऐसा मूल्य होता है जो इकोनॉमी में, जो अर्थव्यवस्था के लिए क्या होता, किसानों के लिए हेल्पफुल होता है। नहीं तो किसान क्या करेंगे, इस मूल्य पर कभी भी क्या होते हैं, उत्पादन नहीं करेंगे। देखिए, अर्थव्यवस्था में सबसे ज्यादा आपको प्रॉब्लम ये आती है कि जो एग्रीकल्चर आपका उत्पाद है, जैसे गेहूं और चावल, इनका बाजार में मूल्य बहुत तेजी से बढ़ता है और बहुत तेजी से उठता है। दूसरा, ये दोनों उत्पाद अल्पकालिक है। अल्पकालिक का तात्पर्य होता है कि इनकी उत्पादन जल्दी, उत्पादन होने के बाद सप्लाई, अगर उत्पादन ज्यादा हो गया तो इकोनॉमी में सप्लाई ज्यादा हो जाएगी, जिसके परिणाम स्वरूप इसका प्राइस कम हो जाएगा। और प्राइस कम हो जाएगा तो किसान क्या करते हैं, प्राइस कम होने के परिणाम स्वरूप जो हमारे पास किसान होते हैं, अगर उनको लगता है कि उनकी लागत यानी कॉस्ट नहीं फुलफिल हो रही है, तो ये किसान क्या करते हैं, अगले साल उस अनाज का उत्पादन नहीं करें। क्लियर है? अगर इकोनॉमी में गेहूं एंड चावल का उत्पादन ज्यादा हो जाता तो supply of these commodity excess हो जाती, जिससे कमोडिटी का प्राइस मार्केट में कम हो जाता है। एंड कमोडिटी का प्राइस कम हो जाने के परिणाम स्वरूप इकोनॉमी में एक प्रॉब्लम हमको दिखाई पड़ती है कि प्राइस कभी-कभी इतना कम हो जाता है इकोनॉमी में इन कमोडिटीज का कि इसका प्राइस लेस हो जाता है इनकी कॉस्ट से, और किसान इतना अधिक फ्रस्ट्रेट हो जाते हैं कि अगले साल इन वस्तुओं का उत्पादन नहीं करना चाहते। अगर अगले साल किसान इन वस्तुओं का उत्पादन नहीं करेंगे तो इकोनॉमी में भुखमरी आ सकती है। ठीक है, आपके पास क्या होती है, इकोनॉमी में क्राइसिस आ सकती है। जो भी हमारे पास इसेंशियल कमोडिटीज हैं जिनका हम प्रयोग दैनिक लाइफ में करते हैं, तो ये क्या होता है क्योंकि प्राइस जो होता है वो इकोनॉमी में इंपॉर्टेंट रोल अदा करता है। किसी वस्तु को क्या होता है, उत्पादन करने के लिए एक मोटिवेटर फैक्टर का काम करता है। अगर प्राइस लेवल बहुत कम हो जाएगी तो किसान क्या करते हैं, उस वस्तु का उत्पादन ना करके अन्य वस्तुओं का उत्पादन करते हैं। कहते हैं पिछले साल हमारा ये वस्तु बहुत अधिक उत्पादन किया और उसका मूल्य कम हो गया था, इसलिए क्या करते हैं सरकार, वो क्या करते हैं, किसान उत्पादन बंद कर देते हैं।
सरकार ने कहा कि अगर ऐसा ही कोई प्रॉब्लम आया तो क्यों ना हम उनको एक प्रकार से प्रोटेक्शन प्रदान करें, एक प्रकार से उनको लेयर प्रदान करें, ऐसा लेयर कि अगर आपका वस्तु का मूल्य MSP जो मिनिमम सपोर्ट प्राइस है, इस प्रकार का एक ऐसा मूल्य प्रदान करते हैं जो लागत से कम ना होने पाए। लागत से कम ना होने पाए का तात्पर्य होता है कि अर्थव्यवस्था में हमको एक ऐसा मूल्य प्रदान करना है, एक ऐसा MSP प्रदान करना है कि अर्थव्यवस्था में MSP जो होता है मिनिमम सपोर्ट प्राइस, वो याद रखिए फसल लगाने के पूर्व क्या जारी किया जाता है, सरकार द्वारा जारी किया जाता है। और इसका हम लोग क्या करते हैं, MSP ये अधिकतर लागत की आधार पर कैलकुलेट किया जाता है। जो भारत में मिनिमम सपोर्ट प्राइस है, एक प्रकार से फसल जो आपके होती है, लोग किसान क्या करते हैं, फसल के मूल्य के अकॉर्डिंग उत्पादन करते हैं। अगर प्याज का दाम, ओनियन का प्राइस बहुत तेजी से बढ़ता है तो किसान कहते हैं क्यों ना अगले साल हम लोग ओनियन का करें, गेहूँ चावल क्यों उत्पादन करें। लेकिन अगर गेहूँ चावल का उत्पादन प्रॉपरली इकोनॉमी में नहीं होगा, गेहूँ चावल का उत्पादन न होने के परिणाम स्वरूप इकोनॉमी में एक प्रकार से प्रॉब्लम आ जाएगी, और वो प्रॉब्लम क्या कहलाएगी कि इकोनॉमी में फूड ग्रेन क्राइसिस हो जाएगा। और इकोनॉमी में वास्तव में प्याज या लहसुन से इकोनॉमी नहीं चलती, बल्कि इकोनॉमी क्या चलती है, गेहूँ चावल जो इसेंशियल फूड प्रोडक्ट होते हैं। तो न्यूनतम समर्थन मूल्य का जो हम लोग कॉन्सेप्ट आता है, मिनिमम सपोर्ट प्राइस का कॉन्सेप्ट जो आता है, ये बेसिकली जो हमारा कॉन्सेप्ट है, ये कॉन्सेप्ट ये कहता है कि इकोनॉमी में इसेंशियल कमोडिटी की सप्लाई पूरी तरह से बनी रहे। तो न्यूनतम समर्थन मूल्य एक प्रकार से लागत के आधार पर सरकार के द्वारा जारी किया गया मूल्य होता है। सरकार कहती है कि आदि यदि मार्केट में प्राइस कॉस्ट प्राइस से कर कम हो जाए, लागत से अगर आपका मूल्य कम हो जाए, तो आप इस रेट पर हमें बेच दीजिएगा और मिनिमम सपोर्ट प्राइस पर हम परचेज आपको कर लेंगे। आप इकोनॉमी में उसको अपनी लागत से कम मूल्य पर मत बेचिएगा। तो इस प्रकार से एक सुरक्षा कवच प्रदान करता है MSP किसानों के लिए, ताकि आप अपने अनाज का औने पौने दाम में ना बेचें, आप लॉस की कंडीशन को बियर ना करें, तो वो कहलाता है न्यूनतम समर्थन मूल्य। दूसरा आपके पास होता है खरीद मूल्य, ठीक है, जिसको कहते हैं वसूली मूल्य। इसको सबसे ज्यादा पॉपुलर होता है प्रोक्योरमेंट प्राइस के नाम से जाना जाता है। अर्थव्यवस्था में सरकार, आपने देखा होगा कोविड नाइनटीन के अंदर मोदी, मोदी जी की सरकार ने क्या कहा था कि लोगों को फ्री में, अभी तक इसके पहले क्या था, राशन की दुकानों के माध्यम से दो रुपए किलो गेहूँ, तीन रुपए किलो चावल बेचा जा रहा था। तो सरकार क्या करती है, फूड कॉर्पोरेशन ऑफ इंडिया में जो हमारा एफ है, जो हमारा स्टॉक है, वेयर हाउस है, उनमें अनाज को खरीद करके सरकार अपने रेट पर अनाज को खरीद करके स्टोर करती है। अब बाद में खाद्य वितरण विभाग के माध्यम से इशू प्राइस पे गरीबों को अनाज प्रदान करती है। तो इस प्रकार इकोनॉमी में खरीद मूल्य वो मूल्य होता है जब अर्थव्यवस्था में प्रोक्योरमेंट प्राइस वो प्राइस होता है जब अर्थव्यवस्था में सरकार अनाज को खरीदती है ताकि उनके वेयर हाउस में उसका स्टॉक किया जा सके और राशन की दुकानों के माध्यम से दो रुपए किलो गेहूँ, तीन रुपए किलो चावल का डिस्ट्रीब्यूशन किया जा सके। यानी जिस मूल्य पर खाद्य वितरण किया जाता है उस मूल्य को हम लोग प्राइस के नाम से जानते हैं। तो इशू प्राइस इकोनॉमी में वो प्राइस होता है जिस दर पर राशन की दुकानों से अनाज को बांटा जाता है। अब एग्ज़ाम में सबसे ज़्यादा प्रॉब्लम करने वाला प्रश्न क्या आता है कि एग्ज़ाम में पूछा जाता है कि MSP मिनिमम सपोर्ट प्राइस क्या है, ठीक है। तो अधिकतर बच्चे लगा देते हैं ऑप्शन में टिक कि न्यूनतम समर्थन मूल्य वो मूल्य है जिस पर अनाज की सरकार खरीदारी करती है और बफर स्टॉक में रखती है। लेकिन नहीं, मिनिमम सपोर्ट प्राइस पर कभी भी अनाज को खरीद करके बफर स्टॉक के लिए सरकार नहीं रखती। अगर ठीक है, अगर प्राइस बहुत कम होता है तो सरकार MSP पे खरीद लेती है, लेकिन सरकार का उद्देश्य सदैव प्रोक्योरमेंट प्राइस पर अनाज को खरीदना होता है। वो सरकार हरदम चाहती है कि प्रोक्योरमेंट प्राइस पर अनाज को परचेज किया जाए, खरीदा जाए। तो बफर स्टॉक में जो भी वो स्टॉक में डालेगी अनाज, वो खरीद मूल्य जो होगी, वसूली मूल्य, वो वास्तव में MSP ना होकर के प्रोक्योरमेंट प्राइस होता है जिस पर अनाज को खरीदती है सरकार और अपने गोदाम पे, गोदाम ना करके वेयर हाउस कहते हैं हम लोग, बफर स्टॉक कहते हैं। और इशू प्राइस वो प्राइस होता है जिस रेट पर गरीबों को अनाज वितरित किया जाता है। सरकार डायरेक्ट गरीबी पर अटैक करती है, किसके द्वारा? कम प्राइस पर। तो वो कौन सी कीमत होती है? जारी कीमत होती है, इशू प्राइस होती है, जिस प्राइस पर गरीबों को अनाज राशन की दुकानों के माध्यम से बांटा जाता है। तो ये तीन आपके पास एग्जाम्स में टेक्निकल टर्म आते हैं जिसमें सबसे ज्यादा आप लोग परेशान होते हैं। अब इनको मैं एक एक करके ऑर्डर से और अधिक विस्तृत व्याख्या करूँगा और उसके साथ ही साथ इसका करंट में क्या न्यूज में हाईलाइट्स पॉइंट्स है उनको भी मैं आपके साथ डिस्कस करूँगा। तो आपका आज का टॉपिक बन जाता है न्यूनतम समर्थन मूल्य, ठीक है, वो मूल्य जो किसानों को सुरक्षा प्रदान करता है कि अगर आपकी अनाज का मूल्य लागत से कम हो जाता है तो सरकार एक वादा करती है, एक प्रॉमिस करती है कि you can purchase, ठीक है, आप you can sales your product, agriculture product, याद रखना खाद्यान्न के लिए ही न्यूनतम समर्थन मूल्य जारी किया जाता है। एक बार एग्जाम्स में पूछा गया पीसीएस में कि न्यूनतम समर्थन मूल्य किसके लिए जारी किया जाता है, केवल खाद्यान्न वस्तुओं के लिए। प्रोक्योरमेंट प्राइस क्या होता है? प्रोक्योरमेंट प्राइस वो प्राइस होता है जिस मूल्य पर अनाजों को हम लोग खरीदते हैं और गोदाम में रखते हैं, तो वेयर हाउस में रखते हैं, तो प्रोक्योरमेंट प्राइस वो प्राइस होता है जिस प्राइस पर सरकार अनाज को खरीदती है, ओपन मार्केट से खरीदती है, और जारी कीमतें वो कहाँ कीमतें होती हैं जिस प्राइस पर इकोनॉमी में अनाज को परचेज किया जाता है, पर सॉरी जिस प्राइस को इकोनॉमी में गरीबों को अनाज वितरित किया जाता है वो प्राइस होता है। तो ये तीनों प्राइस के विषय में आज हम लोग कॉन्सेप्ट और क्लियर करने जा रहे हैं। किसानों के हितों की रक्षा के लिए, किसानों के हितों की रक्षा के लिए,
सारे सब्जेक्ट हैं।
हाँ, किसानों के हितों की रक्षा के लिए देश में न्यूनतम समर्थन कीमतें, मिनिमम सपोर्ट प्राइस, ठीक है, MSP की व्यवस्था लागू की गई है। अगर कभी बाजार में फसलों की कीमत ज्यादा गिर जाती है, ठीक है, कभी-कभी इतनी अधिक प्राइस डिक्लाइन कर जाता है कि वो कॉस्ट से नीचे चली जाती, लागत से कम हो जाती, तो किसान को लॉस से बचाने के लिए, किसान को लागत को उपलब्ध कराने के लिए तब भी केंद्र सरकार न्यूनतम समर्थन मूल्य पर किसानों से फसल खरीदती है। यानी सरकार क्या करती है, सेंट्रल गवर्नमेंट, ये जारी कौन करती है, सेंट्रल गवर्नमेंट। सेंट्रल गवर्नमेंट न्यूनतम समर्थन मूल्य पर किसानों से फसल को खरीदती है। इससे किसानों को नुकसान से बचाया जा सकता है। और इसकी मुख्य बातें जो है वो निम्नलिखित हैं। कृषि उत्पादकों को कृषि कीमतों में किसी भी तेज गिरावट के खिलाफ अगर लगातार रैपिड प्राइस डिक्लाइन होता है किसी अनाज का, ठीक है, सुनिश्चित करने के लिए सूखे, बाढ़, निर्यात, आयात के लिए अंतरराष्ट्रीय कीमतों से प्रेरित खाद्य कमी और कीमतों में उतार चढ़ाव की पृष्ठभूमि में भारत सरकार द्वारा न्यूनतम समर्थन मूल्य की घोषणा 1966-67 में पेश किया गया। अर्थात आपका उन्नीस सौ बासठ के आपका जो थर्ड फाइव ईयर प्लान था उसमें हमारे पास दो अटैक भारत में पड़े, जिसमें चाइना और पाकिस्तान दोनों ने आक्रमण किया बासठ और पैंसठ में। साथ ही साथ इस वर्ष भारत में सूखा पड़ गया था, जिसके परिणाम स्वरूप भारत में एग्रीकल्चर सेक्टर में काफी अधिक प्रॉब्लम्स दिखाई पड़ी। इसलिए सरकार ने, भारत सरकार ने इस वर्ष, भारत सरकार द्वारा इस वर्ष न्यूनतम समर्थन मूल्य की घोषणा की गई कि हम प्रत्येक वर्ष एग्रीकल्चर सेक्टर में आवश्यक फूड ग्रेन्स में खाद्यान्न पदार्थों के लिए न्यूनतम समर्थन मूल्य की घोषणा करते हैं। यदि किसी अनाज का मूल्य इतना अधिक कम हो जाता है जिसके परिणाम स्वरूप उसकी लागत भी कवर नहीं हो पाती है, तो उसके परिणाम स्वरूप हम अनाज यानी सरकार स्वयं MSP पर, मिनिमम सपोर्ट प्राइस पर उस अनाज को परचेज कर लेगी ताकि किसानों को कोई प्रॉब्लम न होने पाए। बाजार हस्तक्षेप, एक प्रकार से ये क्या होता है, मार्केट इंटरफेयर का कॉन्सेप्ट लागू किया गया। हरित क्रांति के मद्देनजर पहली बार गेहूं के लिए MSP की घोषणा की गई थी। तो इसके अंतर्गत इंपॉर्टेंट पॉइंट आपका जो बन जाता है, इंपॉर्टेंट पॉइंट आपका जो बना वो कौन-कौन सा इंपॉर्टेंट पॉइंट हुआ? सबसे पहले आपका इंपॉर्टेंट पॉइंट बना कि MSP भारत में कब लागू की गई, तो MSP भारत में 1966 और 1966-67 में पेश किया गया। सबसे पहले इस दूसरा पॉइंट इंपॉर्टेंट बन जाता है, इसे कौन लागू करता है, तो इसे गवर्नमेंट ऑफ इंडिया यानी केंद्र सरकार लागू करती है। सेकंड इंपॉर्टेंट पॉइंट एग्जाम के लिए बन जाता है। थर्ड पॉइंट बन जाता है MSP पहली बार किसके लिए घोषित की गई थी, तो आपका इंपॉर्टेंट पॉइंट बन जाता है कि गेहूं के लिए, आपका थर्ड इंपॉर्टेंट पॉइंट बन जाता है कि गेहूं के लिए पहली बार MSP की घोषणा की गई थी। ठीक है, फसल विविधीकरण को प्रोत्साहित करने के लिए, विविधीकरण का तात्पर्य होता है कि मल्टी टाइप की क्रॉप्स हों और कोई भी क्रॉप्स जिसका मूल्य अगर कम होता है तो लोग क्या करेंगे, उसका उत्पादन कम कर देंगे। तो इस प्रकार फसल विविधीकरण को प्रोत्साहित करने के लिए केंद्र सरकार ने धान, दलहन, तिलहन सभी अनिवार्य खरीफ फसलों के लिए, ठीक है, न्यूनतम समर्थन मूल्य की घोषणा या वृद्धि करने की घोषणा की थी। प्रमुख बिंदु, न्यूनतम समर्थन मूल्य जो होता है MSP, वो दर होती है जिस दर पर की सरकार किसानों से फसल खरीदती है, ताकि अगर अर्थव्यवस्था में प्राइस तेजी से गिरे और कॉस्ट प्राइस से कम हो जाए तो सरकार एक प्रकार से सुरक्षा प्रदान करती है, मूल्य संबंधी सुरक्षा प्रदान करती है, ताकि किसी भी किसान को लॉस ना होने पाए और अर्थव्यवस्था में फसल विविधीकरण बने रहे। इसलिए किसानों की उत्पादन लागत के कम पर कम से कम डेढ़ गुना अधिक होती है, यानी जितनी लागत होगी, लागत से MSP का जो मान होगा, मिनिमम सपोर्ट प्राइस का मान होगा, वो वास्तव में क्या होता है, कम से कम डेढ़ गुना डिटरमाइन की जाती है, ताकि किसानों को अपनी लागत भी क्या हो जाए, लागत प्राप्त हो जाए और साथ ही साथ उसको इतना मिल जाए कि थोड़ा बहुत लाभ के रूप में भी वो कार्य कर ले। तो MSP जो मिनिमम सपोर्ट प्राइस होता है वो किसान को उसी फसल के उत्पादन में बनाए रखने के लिए प्रेरित करती है। तो इस प्रकार मिनिमम सपोर्ट प्राइस के घोषित हो जाने के परिणाम स्वरूप अर्थव्यवस्था में किसानों ने अब उस फसल को जो मूल्य से क्या करते थे, प्रेरित होते थे, अब MSP से वो लोग प्रेरित हो गए कि नहीं, अगर मेरे अनाज का दाम बहुत कम होगा तो सरकार MSP रेट पर खरीद लेगी और हमारे लिए एक सुरक्षा कवच प्रदान करेगी।
न्यूनतम समर्थन मूल्य किसी भी फसल के लिए न्यूनतम मूल्य, मिनिमम प्राइस। अगर बाजार मूल्य, बाजार मूल्य मिनिमम सपोर्ट प्राइस से नीचे आ जाता है तो सरकार खरीदती है, लेकिन अगर बाजार मूल्य, बाजार में अनाज का मूल्य MSP से ऊपर है तो किसान मंडी के माध्यम से अपने अनाज को बेच सकते हैं और सरकार यहीं पर प्रोक्योरमेंट प्राइस, पीपी प्राइस पर अनाज को खरीद करके बफर स्टॉक में जमा करती है ताकि खाद्य सुरक्षा भारत में क्या किया जाए, संपन्न किया जाए, खाद्य सुरक्षा को लागू किया जाए। तो इस प्रकार प्रोक्योरमेंट प्राइस क्या होता है, अर्थव्यवस्था में MSP से कभी-कभी ऊपर होता है और कभी-कभी MSP के बराबर भी हो सकता है। ये आप याद रखिएगा, MSP के प्रोक्योरमेंट प्राइस बराबर भी हो सकता है। तो लोग कहने लगते हैं कि MSP के रेट पर हमने प्रोक्योरमेंट प्राइस रखा है तो ये प्रोक्योरमेंट जो प्राइस होता है वो MSP के बराबर हो जाएगा, तो दोनों बराबर हो सकता है। लेकिन प्रोक्योरमेंट प्राइस अधिकतर क्या होता है, procurement price PP is greater than MSP पाया जाता है। इसका तात्पर्य होता है कि सरकार जब वसूली प्राइस रखती है वो हरदम MSP से ऊंची रहती है और प्रोक्योरमेंट प्राइस अधिकतर मंडियों में काम करती है और मंडी के माध्यम से किसानों से अनाज को सरकार खरीदती है और उस अनाज को पीडीएस के माध्यम से सार्वजनिक वितरण के माध्यम से लोगों तक पहुंचाती है ताकि गरीबी पर अटैक किया जा सके। तो MSP एक प्रकार से वो मूल्य है जो सरकार मजबूरी में रखती है ताकि किसान को प्रेरित रखा जाए, लेकिन प्रोक्योरमेंट प्राइस पीपी वो प्राइस होता है जो वास्तव में सरकार प्लान करती है कि हम बाजार मूल्य पर प्रोक्योरमेंट प्राइस पर अनाज को खरीदेंगे और उसे अर्थव्यवस्था में क्या करेंगे, अब बफर स्टॉक लग बनाएंगे और बफर स्टॉक के माध्यम से, यानी एक प्रकार से सरकार खर-, की खरीदने की नीति है और जिसके माध्यम से हम लोग गरीबी पर प्रहार करेंगे। MSP के तहत कौन-कौन सी फसलें रखी जाती हैं? कृषि लागत एवं मूल्य आयोग द्वारा सरकार को अधिष्ट, अभी समय 23 अधिष्ट फसलों को न्यूनतम समर्थन मूल्य तथा गन्ने के लिए उचित लाभकारी मूल्य की सिफारिश की जाती है। एग्जाम्स में पूछा जाता है यहाँ पे प्रश्न, सबसे पहले MSP की घोषणा कौन करता है? तो कृषि लागत एवं मूल्य आयोग द्वारा MSP की घोषणा फसल होने के पूर्व किया जाता है। ठीक है, तो कौन करता है? कृषि लागत एवं मूल्य आयोग। में मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट पहला बन जाता है, आपसे एग्जाम में हरदम पूछा गया कि MSP की घोषणा कौन करेगा, तो कृषि लागत एवं मूल्य आयोग द्वारा इसकी घोषणा की जाती है। दूसरा, कितनी फसलों के लिए वर्तमान में की जाती है, तो इसमें मैंडेट्स क्रॉप्स हैं, 23 फसलों के लिए इस समय क्या सरकार क्या करती है, MSP की घोषणा करती है। लेकिन गन्ने के लिए एफआरपी की घोषणा की जाती है, उचित और लाभकारी मूल्य की घोषणा की जाती है। ये एग्जाम में बहुत लोगों का क्वेश्चन गलत होता है, उनको उन्होंने गन्ने को भी MSP के अंतर्गत टिक मार देते हैं। एग्जाम्स में जब पूछा जाता है निम्न में से क्या कौन सा तथ्य सही है, ये MSP की घोषणा कृषि लागत एवं मूल्य आयोग द्वारा की जाती है। दूसरा इसी में भी दे देते हैं तेईस अधिष्ट फसलों के लिए। चौथा न्यूनतम समर्थन मूल्य पर क्या होता, फसल तथा गन्ने दोनों को खरीदा जाता है। तो यहाँ पर गड़बड़ी आप लोग कर देते हो। तो यहाँ पर आप याद रखिए गन्ना एक ऐसा है जो आपको एफआरपी प्राइस पर इसको क्या तो एफआरपी प्राइस इसके लिए उचित और लाभकारी मूल्य जो होता है इसकी घोषणा की जाती है, जबकि क्रॉप्स के लिए MSP की घोषणा की जाती है, या याद रखिएगा। कृषि लागत एवं मूल्य आयोग सीएसीपी कृषि एवं कल्याण मंत्रालय का एक संलग्न कार्यालय है। तो ये मंत्रालय आपका कौन सा हो जाता है, कृषि एवं किसान मंत्रालय, इसके द्वारा सीएसीपी अर्थव्यवस्था में MSP की घोषणा करता है। अधिष्ट अधिदिष्ट फसलों में चौदह खरीफ की फसलें, छह रबी की फसलें तथा दो अन्य वाणिज्यिक फसलों को इसके अंतर्गत शामिल किया गया। इसके अलावा जो आपके पास तिलहन होता, लाही और नारियल, इसको भी न्यूनतम समर्थन मूल्यों का निर्धारण क्रमशः सरसों, सूखे नारियल के न्यूनतम समर्थन मूल्यों के आधार पर किया जाता है। तो भारत में आपने देखा होगा कि मिनिमम सपोर्ट प्राइस उन क्रॉप्स के लिए किया जाता है जो वास्तव में बहुत अधिक इंपॉर्टेंट है और इकोनॉमी के लिए इसेंशियल है, उनके लिए सरकार MSP की घोषणा करती है। देखिए वही MSP जो आपका सीएसीपी सीएसीपी MSP की घोषणा करती है और ये तेईस वस्तुओं के लिए MSP की सिफारिश करता है, जिसमें शामिल है सात अनाज। कौन कौन से सात अनाज हैं, आप इन पॉइंट्स को ध्यान दीजिएगा। धान, गेहूं, मक्का, ज्वार, बाजरा, जौ और रागी, ये सात अनाजों के लिए MSP घोषित की जाती है। पांच दालें इसके अंतर्गत शामिल हैं, जिसमें चना, अरहर, मूंग, उड़द और मसूर, इसके इन पांच दालों के लिए MSP घोषित की जाती है। सात तिलहन को इसके अंतर्गत शामिल किया गया है, मूंगफली, रैपिड सीड सरसों, सोयाबीन, तिल, सूरजमुखी, कुसुम, नाइजर सीड और चार कमर्शियल क्रॉप्स के लिए MSP घोषित की जाती है, खोपरा, गन्ना, कपास, कच्चा जूट। तो ये आपके पास आपको ये टेबल याद होनी चाहिए, क्योंकि इससे ही अगर आप यूपीएससी का एग्जाम्स दोगे तो वहां पर पूछे ना पूछने जाने लगेगा इसके अंतर्गत कौन कौन से अनाज है, इतना डीप भी वो पूछता है। मूल्य नीति की रिपोर्ट में सीएसीपी हर साल सीएसीपी हर साल सरकार को अपनी सिफारिश प्रस्तुत करता है। हर साल उत्पादन होने के पूर्व MSP सीएसीपी आपका जो होता है MSP की घोषणा करता है। ये पॉइंट आप नोट रखिएगा। तो ये याद रखिएगा, प्रोक्योरमेंट प्राइस जो होता है वो क्या होता है, उत्पादन आने के बाद घोषित किया जाता है। जो आपका वसूली कीमतें हैं, खरीद कीमतें, वो अधिकतर उत्पादन आने के बाद घोषित किया जाता है और MSP की घोषणा क्या होते हैं, उत्पादन होने के पूर्व कर दिया जाता है। तो ये एक मेजर डिफरेंस हो जाता है। MSP की सिफारिश संबंधी कारक, किसी भी फसल के लिए न्यूनतम समर्थन मूल्य की सिफारिश करते समय कृषि लागत एवं मूल्य आयोग द्वारा कृषि लागत समेत विभिन्न कारकों को पर विचार किया जाता है। ऐसे नहीं MSP की घोषणा होती है। सबसे पहले MSP की घोषणा करने के लिए कृषि लागत एवं मूल्य आयोग क्या करता है, किसान कौन कौन सी लागतों को लगाता है, उन लागतों को कैलकुलेट किया जाता है और उसके आधार पर उसके डेढ़ गुना करके अर्थव्यवस्था में MSP की घोषणा की जाती है। तो कृषि लागत, आप देखिए इसका, आप ध्यान से इसका पॉइंट देखिएगा, तो कृषि लागत की बात कर रहा है। कृषि लागत यानी कितनी एग्रीकल्चर सेक्टर में प्रोडक्शन में लागत लगी है उसको कैलकुलेट किया जाता है और फिर MSP मूल्य का निर्धारण किया जाता है। इसीलिए इसका नाम है कृषि लागत एवं मूल्य आयोग। तो कृषि में कितनी प्रकार की लागत है, आपकी जुताई की, आपकी सिंचाई की, आपकी बुआई की, आपकी क्या होते हैं, कुछ आपने, आपने डीएपी या अदर चीजों का यूज किया होगा। तो इस प्रकार जो भी लागतें आई उनकी लागतों को कैलकुलेट किया जाता है और उसके आधार पर मूल्य निर्धारित किया जाता है। इसीलिए इसे कृषि लागत एवं मूल्य आयोग कहा जाता है और ये विभिन्न कारकों की लागतों को कैलकुलेट करता है। ये फसल के लिए आपूर्ति एवं मांग की स्थिति, बाजार मूल्य की प्रवृत्तियां, घरेलू और वैश्विक उपभोक्ताओं के लिए निर्धारित मुद्रास्फीति, पर्यावरण, मिट्टी तथा पानी के उपयोग और कृषि एवं गैर कृषि क्षेत्रों के बीच व्यापार की शर्तों जैसे कारकों पर विचार करती है और इन कारकों पर विचार करने के बाद ही इकोनॉमी में MSP की घोषणा की जाती है, मिनिमम सपोर्ट प्राइस की घोषणा की जाती है। तो इस प्रकार ये फसल की देखिए डिमांड एंड सप्लाई की स्थिति भी देखता है कि मार्केट में कितनी डिमांड है, कितनी सप्लाई। तो इतने वेरिएबल्स है, इतने कारक है जिन पर ये मंत्रालय विचार करता है, इन पर रिपोर्ट रखता है और रिपोर्ट रखने के बाद MSP की घोषणा की जाती है। अब प्रश्न आता है MSP की गणना कैसे की जाती है। विभिन्न कृषि वस्तुओं के लिए MSP सरकार द्वारा सीएसीपी की सिफारिशों, राज्य सरकारों के विचारों, मंत्रालयों के विचारों आदि और उत्पादन लागत, इनपुट आउटपुट मूल्य क्षमता, अंतर फसल मूल्य क्षमता, एक प्रभाव जैसे विभिन्न कारकों को ध्यान में रखते हुए तय किया जाता है। रहने की लागत, कॉस्ट ऑफ लिविंग, अंतरराष्ट्रीय मूल्य, इंटरनेशनल प्राइस आदि स्थितियों पर भी ध्यान रखा जाता है। तो इस प्रकार जो सी है राज्य सरकारों से भी एडवाइस लेती है कि देखिए पंजाब और हरियाणा की स्थिति बहुत ही डिफरेंस है। पंजाब और हरियाणा में जो सरकार है वहां की सरकार वो क्या करती है, बिजली सब्सिडी पर देती है। तो जब बिजली सब्सिडी पर मिलेगी, बिजली कम दाम पे मिलेगी, तो जब बिजली से जो सिंचाई होगी, सिंचाई के परिणाम स्वरूप इसकी लागत कम आएगी। जब लागत कम आएगी तो परिणाम स्वरूप यहां पर MSP की घोषणा वास्तव में कम होनी चाहिए। ठीक है, ठीक वहीं पर आपका यूपी या उत्तराखंड को आप ले लीजिए, यहां पर क्या होती, बिजली सब्सिडी पे किसानों को नहीं मिलती है, जिसके परिणाम स्वरूप यहां पर लागतें ऊंची होती हैं। तो इस प्रकार से जो बेसिक डिफरेंस होता है कि how we can calculate the cost of agriculture produce, तो सरकारों से एडवाइस लेना अनिवार्य हो जाता है। ठीक है, गवर्नमेंट अपना एडवाइस प्रस्तुत करती है कि नहीं आप ये एवरेज रखिएगा तो हमारे भी किसानों को लाभ हो जाएगा। तो उसके आधार पर C A C C, C P, C A C P आपका MSP की घोषणा करता है। जब भी MSP की घोषणा की जाती है, मिनिमम सपोर्ट प्राइस की घोषणा की जाती है, तो उसके अंतर्गत तीन प्रकार की उत्पादन लागतें कैलकुलेट की जाती हैं। पहला आपके पास होता है ए टू लागत। ठीक है, इसके तहत किसान द्वारा जो बीज का प्रयोग किया गया वो लागतों को, उर्वरकों को, ठीक है, कीटनाशकों को, श्रम को, पट्टे पर ली गई भूमि, ईंधन, सिंचाई आदि पर किए गए प्रत्यक्ष व्यय को शामिल किया जाता। तो ए टू कॉस्ट के अंतर्गत बीज, उर्वरक, कीटनाशक, श्रम, पट्टे पर ली गई भूमि, ईंधन, सिंचाई, इनको कैलकुलेट करने के बाद आपका ये प्रत्यक्ष व्यय कहलाते हैं, जो डायरेक्ट एक किसान को बियर करनी पड़ते हैं, इसको ए टू कॉस्ट के अंतर्गत रखा जाता है। दूसरी कॉस्ट आपकी होती है A two plus F L cost. A two plus F L cost, इसके तहत ए टू के साथ अवैतनिक पारिवारिक श्रम, आपने देखा होगा एक परिवार के कई लोग खेतों पे काम करते हैं, पापा खाली हुए वो लग गए, मदर खाली हुई वो लग गए, छोटा बच्चा वो लग गए, तो अवैतनिक पारिवारिक श्रम को भी इसके अंतर्गत कैलकुलेट किया जाता है। और अधिरोपित मूल्य जो आपके पास होता है, तो A two plus A two ऊपर वाली कॉस्ट हो गई आपकी, ए टू यहां से आपको मिल गई, प्लस एफ एल जो आपके पास फैमिली जो क्या होता है बिना वेतन के काम करती है उसको भी इसमें इंक्लूड कर दिया जाता है। और तीसरी कॉस्ट जो होती है आपकी सी टू कॉस्ट, ये एक व्यापक लागत, लाग, लागत है, अधिक व्यापक लागत है, क्योंकि इसके अंतर्गत A two plus F L में किसानों की स्वामित्व वाली भूमि और अचल संपत्ति के किराए तथा ब्याज को शामिल किया जाता है। मान लीजिए आपके पास जमीन नहीं है, तो जमीन नहीं है तो आप क्या करोगे, लीज पर जमीन लोगे। जब लीज पर जमीन लोगे तो उसका किराया होगा। लेकिन अगर आपके घर में जमीन है और घर की जो जमीन है उसका आप लीज नहीं जोड़ते हो, तो ये एक प्रकार से होता कि जो आपके पास एग्रीकल्चर लैंड है वो वास्तव में घर की लैंड है या बाहर की लैंड है, उसके आधार पर सी टू कॉस्ट को कैलकुलेट किया जाता। तो एग्जाम्स में पूछा जाता कि सीएसीपी कितनी प्रकार की लागतों को इंक्लूड करता, तो आपका आंसर होना चाहिए तीन प्रकार की लागतें। फर्स्ट ए टू कॉस्ट, जिन्हें हम लोग डायरेक्ट कॉस्ट कहते हैं, जो किसानों को डायरेक्टली वियर करनी पड़ती है, वहन करनी पड़ती है। दूसरी कॉस्ट होती है जो फैमिली के मेंबर होते हैं और वो ऐसे ही काम कर देते हैं जिनके लिए कोई भी क्या होता है मॉनेटरी चार्ज नहीं करते हैं। और तीसरा जो हमारे पास कॉस्ट होती है that is C two cost होती है, ये लैंड की कॉस्ट होती है, लैंड का एक प्रकार का रेंट होता है। जब वन, टू और थ्री कॉस्ट को आप मिला दोगे तो वास्तव में सीएसीपी कॉस्ट को कैलकुलेशन कर लेता है और इनके आधार पर वो MSP की घोषणा करता है। न्यूनतम समर्थन मूल्य की सिफारिशें करते समय सीएसीपीसी द्वारा A two F L plus C two दोनों लागतों पर विचार किया जाता है, यानी ए टू पहली लागत, A two plus F L आपकी दूसरी लागत प्लस सी टू तीसरी, ये तीनों लागतों को जोड़ दिया जाता है तो हमें क्या होता है लागत की गणना हो जाती है। सीएसीपी द्वारा ए टू एफ एल लागत की ही गणना प्रतिफल के लिए की जाती है, जबकि सी टू लागत का उपयोग सीएसीपी द्वारा मुख्य रूप से बेंचमार्क लागत के रूप में किया जाता है। ठीक है, ये देखने के लिए कि क्या उसके द्वारा अनुशंसित MSP कम से कम कुछ प्रमुख उत्पादक राज्य में इन लागतों को कवर करते हैं या नहीं। तो सी टू जो कॉस्ट होती है वो कुछ राज्यों पे ही कैलकुलेट की जाती है, बाकी जगह पे कैलकुलेट नहीं की जाती है। तो अधिकतर सी ए सी पी जो होती है आपकी A to F L cost को ही कन्वर्ट करता है लागत के अंतर्गत। सी टू लागत को कभी-कभी ओकेजनली कैलकुलेट करा जाता है। केंद्र सरकार की आर्थिक मंत्रालय के मंत्रिमंडल सीसीईए द्वारा MSP के स्तरों और सीएसीपी द्वारा की गई अन्य सिफारिशों पर अंतिम निर्णय लेती है। तो केंद्र सरकार का आर्थिक मामलों के मंत्रिमंडल समिति यानी सीसीई, सीसीईए ये लास्ट में डिसीजन लेती है कि इस MSP को लागू किया जाए या ना किया जाए। तो आपका क्या रिजल्ट निकला कि सीएसीपी MSP के लिए गणना करती है, क्या ए टू एफ एल द्वारा ये गणना करती है और इसको रिपोर्ट रखती है सी ए सी सी ई ए को रखती है रिपोर्ट, और सी सी ई ए क्या करता है लास्टली या फाइनलाइज करता है MSP को। तो आपसे एग्जाम में पूछा जाता है कि सीएसीपी मतलब MSP का अंतिम निर्णय किसके अधिकार में होता है, तो आपके द्वारा जो आंसर मुझे आज तक मिले वो सीएसीपी द्वारा ही आंसर मिले। जो रॉन्ग है सीसीईए द्वारा क्या होता है, जो आपका आर्थिक आर्थिक मामलों का मंत्रिमंडलीय समिति होता, वो फाइनलाइज करता और उसके बाद MSP हमारे सामने आती है। जैसे आपका प्लानिंग कमीशन जो होता है, योजना आयोग प्लानिंग कमीशन जो होता है, वो प्लान्स बनाता है जो इस जिसका हेड प्रधानमंत्री होता है, प्रधानमंत्री की अध्यक्षता में। लेकिन प्लानिंग कमीशन प्लान बनाने के बाद कहाँ रखता है? आपका नेशनल डेवलपमेंट काउंसिल में रखता है। और नेशनल डेवलपमेंट काउंसिल क्या करती है? फाइनल करती है कि ये प्लान लागू किया जाए ना लागू किया जाए। तो आप लोग क्या करते हो कि भारत में जो प्लान्स होते हैं, जो आपके फाइव ईयर प्लान है वो वर्तमान में वैसे बंद हो चुके हैं, लेकिन जो भारत में फाइव ईयर प्लान्स होते हैं उनको कौन लागू करता है? तो आपके आंसर मोस्टली लोगों के मुझे मैंने पाया कि वो प्लानिंग कमीशन योजना आयोग का नाम डाल देते हैं, टिक कर देते हैं और आप वहीं पर रॉन्ग हो जाते हो। नहीं, प्लानिंग कमीशन केवल और केवल प्लान को ड्राफ्ट करने की एजेंसी है, केवल वो प्लान को बनाती है। किसकी अध्यक्षता में? प्रधानमंत्री जी की अध्यक्षता में। लेकिन नेशनल डेवलपमेंट काउंसिल, राष्ट्रीय विकास परिषद के सामने वो रखती है प्लान को। और नेशनल डेवलपमेंट काउंसिल में कौन लोग होते हैं? सारे राज्य के मुख्यमंत्री होते हैं। और ये मुख्यमंत्री उस पर अपनी सहमति जताते हैं कि नहीं, this is the plan, best plan for our economy. और उसके बाद <coughs> हम लोग फाइनल करते हैं। तो नेशनल डेवलपमेंट काउंसिल वहां पर लगाती है। उसी प्रकार जो MSP होती है that is calculated by CACP. ये कैलकुलेट किसके द्वारा किया जाता है? सीएसीपी द्वारा। लेकिन it is implemented by CCEA द्वारा इसे लगाया जाता है। ये बेसिक गलतियां आपके द्वारा होती हैं। MSP तय करने का फार्मूला, MSP फार्मूला केंद्र में मोदी सरकार आई थी तो उसने फसल की लागत का डेढ़ गुना MSP तय करने का नया फार्मूला अपनाने की पहल की कि जितनी लागत आपकी होगी, लागत के बाद यानी आपके पास सी टू प्लस आप नहीं, आपने देखा होगा वहां पर ए टू प्लस एफ एल का के प्लस बाद डेढ़ गुना आपको प्रॉफिट उसमें दिया जाएगा। फार्मूला अपनाने का सुझाव पहली बार मोदी गवर्नमेंट ने कहा। कृषि सुधारों के लिए 2004 में एम स्वामीनाथन आयोग बनाया गया ताकि एग्रीकल्चर सेक्टर में MSP की गणना गलत अगर हो जाएगी तो किसानों के लिए प्रेरक जो रास्ता है वो समाप्त हो जाएगा। इसलिए एम एस स्वामीनाथन जो आपका कृषि सुधारों के लिए आयोग बनाया गया और जो इनके एम एस स्वामीनाथन के नाम से जाना जाता, आयोग ने MSP तय करने के लिए कई फार्मूले का सुझाव दिया। डॉक्टर एम एस स्वामीनाथन समिति ने यह सिफारिश की कि MSP औसत उत्पादन लागत से कम से कम 50% अधिक होनी चाहिए। ये most important and notable point आपका बन जाता है। क्या मोदी सरकार कह रहे हैं डेढ़ गुना, एम स्वामीनाथन, आपका जो ना सॉरी स्वामीनाथन आयोग है, वो रिकमेंड करता है कि MSP के बाद लागत से कम से कम 50% ज्यादा होना चाहिए MSP का रेट। तो ये आप पॉइंट, मेन पॉइंट याद रखिएगा। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी के नेतृत्व में एनडीए सरकार ने स्वामीनाथन आयोग की सिफारिशों को लागू किया और 2018-19 के बजट में उत्पादन लागत के कम से कम डेढ़ गुना MSP लागू करने की घोषणा की। MSP में वृद्धि का महत्व, अगर MSP अब बढ़ गया तो क्या होगा, इस वृद्धि के माध्यम से पोषक तत्वों से भरपूर अनाज, पोषक अनाज पर अतिरिक्त ध्यान केंद्रित किया जाएगा। अब किसान क्या करेंगे, अच्छी सीड्स को डालेंगे जिससे उन क्षेत्रों में इसके उत्पादन को प्रोत्साहन मिलेगा। अब किसानों को लगता है कि नहीं, हम को, कोई कॉस्ट अगर बढ़ रही तो कोई बात नहीं, MSP भी तो सरकार ने बढ़ा दिया। जहाँ भूजल तालिका के लिए दीर्घकालीन प्रतिकूल प्रभाव बिना चावल और गेहूँ आदि को उगाया जाना संभव नहीं है। पिछले कुछ वर्षों में तिलहन, दलहन और मोटे अनाजों के पक्ष में MSP को फिर से संगठित करने के लिए कई महत्वपूर्ण प्रयास किए गए हैं कि इनको भी आप देखिए, तिलहन और दलहन और जो मोटे अनाज हैं इनके संदर्भ में भी आप थोड़ा सा पुनर्विचार करिए, इनके लिए आपकी नीतियाँ भी प्रॉपरली नहीं है, इसको लिए आपको क्या करना, रिथिंकिंग करनी पड़ेगी, फिर से विचार करना पड़ेगा, जिसका उद्देश्य मांग और पूर्ति के असंतुलन को ठीक करने हेतु किसानों को सर्वोत्तम तकनीक और कृषि पद्धतियों को अपनाकर इस फसल को उपज बढ़ाने के लिए प्रोत्साहित करना है। तो MSP बढ़ने से किसान क्या हो जाएँगे, प्रेरित होंगे और वो अच्छे अनाज को उत्पादन करेंगे और अर्थव्यवस्था में उत्पादन भी तेजी से बढ़ेगा। बढ़ोतरी से संबंधित मुद्दे, ये वृद्धि कृषि लागत को ध्यान में रखते हुए मामूली प्रतीत होते हैं, लेकिन जैसे जैसे आज के जमाने में इनपुट कॉस्ट बढ़ रहा है, आपने देखा होगा पेट्रोल डीजल का दाम कितना ज्यादा बढ़ गया है, ठीक है। परिणाम स्वरूप जब हम ट्रैक्टर से अपने खेतों की जुताई करते हैं तो कॉस्ट बढ़ जाएगी। तो लगता है कि आपने जो MSP में वृद्धि की, वो वर्तमान में जो जिस हिसाब से लागतें एग्रीकल्चर सेक्टर में बढ़ रही हैं, वो वास्तव में बहुत कम होती हैं। विशेष रूप से ट्रैक्टर, सिंचाई पंपों, हार्वेस्टर कंबाइंड के लिए इस्तेमाल होने वाले डीजल की कीमतों में हो रही बढ़ोतरी के सापेक्ष अगर हम कहें तो MSP में जो वृद्धि की गई वो वास्तव में बहुत कम है। कुछ फसलों की कीमतों में की गई वृद्धि, विशेष रूप से मक्का की कीमतों में की गई बढ़ोतरी मुद्रा स्फीति के साथ संतुलित नहीं होती है कि आप कम से कम इतना MSP तो बढ़ाओ ताकि इन्फ्लेशन के जो इंपैक्ट है उसको हम लोग कवर कर सकें। ये आपने क्यों नहीं ध्यान दिया? इसके अलावा ये सुनिश्चित करना खरीद की अनुपस्थिति के कारण किसानों के पास इन फसलों की खेती के लिए कोई प्रोत्साहन नहीं है। केवल आप MSP देते हो और आप कोई चीजें नहीं देते हो, आप इनपुट अवेलेबल करा दो, आप सब्सिडी दे दो, तो शायद किसान ज्यादा प्रेरित हो जाएँगे in the respect of MSP. ये घोषणा ऐसे समय में हुई जब किसान संघ किसानों के लिए सभी फैसलों हो MSP की गारंटी देने और तीन विवाद कृषि कानूनों को रद्द करने की मांग कर रहे हैं। आपने दिल्ली में देखा होगा।
जो आपका एग्रीकल्चर आपका जो लॉ है, एक्ट है, इसको रद्द करने की बात कर रहे हैं, तो इस समय MSP की गारंटी सरकार दे रही है और बढ़ी हुई MSP आपके सामने लॉन्च कर रही है। MSP से संबंधित अन्य मुद्दे क्या थे? MSP के साथ सब प्रमुख समस्या गेहूँ और चावल को छोड़ करके सभी फसलों की खरीद के लिए सरकारी मशीनरी की कमी है। ठीक है, आपने देखा होगा मंडी पे किसान अपने ट्रैक्टर को हफ्तों दरवाजे पे खड़े रखते हैं और कोई उनको पूछने नहीं आता। क्यों? क्योंकि वो किसान जाते हैं और अपने अनाज को बेचना चाहते हैं, गन्ना जाते हैं बेचना चाहते हैं, लेकिन कोई भी अधिकारी रिस्पॉन्स नहीं करता प्रॉपर। तो इस प्रकार जो गवर्नमेंट मशीनरी है इसको और अधिक एक्टिव करना होगा, तभी MSP की घोषणा के साथ साथ हम इसको प्रॉपरली इंप्लीमेंट कर सकते हैं। गेहूँ और चावल भारत को भारतीय खाद्य निगम पीडीएस के तहत सक्रिय रूप से खरीदती है। और गेहूँ और चावल में क्यों सब टाइम पर MSP मिल जाती है? क्योंकि सरकार ने क्या किया, राशन की दुकानों के माध्यम से गेहूँ और चावल को बांटने का निर्णय किया, इसलिए अधिकारी तुरंत गेहूँ और चावल को MSP रेट पर या प्रोक्योरमेंट प्राइस पर खरीद लेते हैं। लेकिन अन्य फसलों को खरीदने से क्या होता है, दूर बचते रहते हैं। ये एक प्रॉब्लम हमको दिखाई पड़ी। क्योंकि कई राज्य सरकारें संपूर्ण अनाज की खरीद करती हैं, ऐसे राज्यों में किसानों को अधिकतम लाभ होता है। ठीक है, जबकि कम खरीद वाले राज्यों के किसानों को प्रायः प्रतिकूल रूप से प्रभावित होते हैं। MSP आधारित खरीद प्रणाली बिचौलियों, कमीशन एजेंटों, एपीएमसी अधिकारियों पर निर्भर करती है, जिससे छोटे किसानों तक पहुँचना मुश्किल हो जाता है। अधिकतर MSP का लाभ बड़े किसान उठाते हैं, छोटे किसानों तक इसका लाभ नहीं मिल पाता है। समाधान की बात क्या अगर हम करें तो सीएससीपी ने 2018-19 में खरीफ विपणन सत्र के लिए अपनी मूल्य नीति रिपोर्ट में किसानों को MSP पर बेचने का अधिकार प्रदान किया कि ये आपका राइट्स है कि आप अपने अनाज को यदि प्रोक्योरमेंट प्राइस का मार्केट में रेट कम हो जाता है तो आप MSP पे बेचोगे। लेकिन एक कानून बनाने का सुझाव दिया ऐसा किसानों को प्रोत्साहित करने के लिए, अर्थात MSP पर बेचने का कानून अगर बन जाए तो शायद किसानों के लिए ज्यादा बेनिफिट हो सकता, ऐसा सजेशंस दिया जा रहा है। सरकार को कृषि और पशुपालन को बढ़ावा देना चाहिए, जिससे लोगों द्वारा प्रोटीन, विटामिन, खनिज और फाइबर से भरपूर खाद्य पदार्थों का सेवन किया जा सके। तो इस प्रकार सरकार चाहे सरकार को चाहिए कि एग्रीकल्चर सेक्टर में अन्य चीजों का भी बढ़ावा देना चाहिए। ऐसा करने का सही तरीका यह है कि धान और गेहूँ के MSP को फ्रीज कर दिए जाएँ। इसके अलावा उनकी खरीद प्रति किसान 10 से 15 क्विंटल प्रति एकड़ पर सीमित कर दिया जाए। जो बड़े किसान अपना पूरा अनाज भेज देते हैं और MSP का लाभ बड़े किसान उठा लेते हैं, तो इससे बड़े किसान लाभ ना उठा करके छोटे किसान भी MSP का लाभ उठाएँगे।
सीएसीपी को पहले कृषि मूल्य आयोग नाम दिया गया था। ये पहला क्या था? कृषि मूल्य आयोग नाम से जाना जाता था, जो जनवरी 1965 में अस्तित्व में आया। आपसे एग्जाम में पूछा जाता है कि इसका पूर्व का नाम क्या था सीएससीपी का, ठीक, कृषि लागत एवं मूल्य आयोग जो सीएससीपी का भी आपने नाम देख रहे हो वर्तमान में सीएससीपी, ये पहले कृषि मूल्य आयोग के नाम से जाना जाता था, जो 1965 में अस्तित्व में आया था और कृषि और किसान कल्याण मंत्रालय भारत सरकार के एक संलग्न कार्यालय के रूप में कार्य कर रहा था। वर्तमान में आयोग में एक अध्यक्ष हैं सीएससीपी के, सदस्य सचिव, एक सदस्य सरकारी, दो सदस्य गैर सरकारी इसके अंतर्गत शामिल किए जाते हैं। गैर सदस्य सरकारी सदस्य सर के अंतर्गत कृषक समुदाय के प्रतिनिधियों को इसमें रखा जाता है ताकि वो अपनी बातों को प्रॉपरली रख सकें। आमतौर पर कृषक समुदाय के साथ सक्रिय रूप से जुड़े रहते हैं, अर्थात ये आयोग एग्रीकल्चर सेक्टर से यानी जो किसान काम करते हैं उनमें से भी दो सदस्यों को रखता है ताकि वो अपनी बात को प्रॉपरली आयोग तक पहुंचा सके कि नहीं सर यहाँ पर ये प्रॉब्लम आ रही है और ये घोषणा ऐसे करिए। ठीक है, किसी फसल के लिए MSP पूरे देश में एक ही होती है, याद रखिएगा, मिनिमम सपोर्ट प्राइस, ठीक है, पूरे देश के लिए फसल के पूर्व घोषित किया जाता है और पूरे देश के लिए, पूरी कंट्री के लिए एक होता है। ये नहीं कि हर राज्य अपना अपना अलग अलग घोषित करे। पूरे देश के लिए मिनिमम सपोर्ट प्राइस की जो घोषणा की जाती है पूरे देश के लिए एक समान होगी। अभी MSP के तहत सरकार ने 23 फसलों को इसके अंतर्गत खरीदती है। कृषि लागत एवं मूल्य आयोग जो सीएसीपी, जो सीएसीपी है MSP की सिफारिशें करता है कि नहीं MSP जारी किया जाए। सरकार सीएसीपी की सिफारिश के आधार पर MSP तय करती है। तो रिकमेंडेड कौन करता है? सीएसीपी। फाइनल कौन करता है? सीसीईए। न्यूनतम समर्थन मूल्य की घोषणा सरकार की ओर से कृषि लागत एवं मूल्य आयोग की सिफारिश पर साल में दो बार होती है। कौन कौन? आप याद रखना, साल में तीन फसलें होती हैं, रबी, खरीफ, जायद, लेकिन अभी केवल दो बार की जाती है, रबी फसल के लिए और खरीफ फसल के लिए MSP की घोषणा की जाती है। और केंद्र सरकार कृषि लागत एवं मूल्य आयोग की सिफारिश पर 23 प्रकार के जिन्सों के लिए वर्तमान में सीएससी और MSP की घोषणा कर रही है। हर साल सरकार पंजाब और हरियाणा में MSP पर सबसे ज्यादा फसल किसानों से खरीदती है। अगर आपसे एग्जाम में पूछा जाए कि MSP पर, मिनिमम सपोर्ट प्राइस पर कौन सा राज्य जो सबसे ज्यादा अनाज देता है, तो आपका आंसर होगा कि पंजाब और हरियाणा के किसान हैं जो सबसे ज्यादा अपना अनाज MSP पर, मिनिमम सपोर्ट प्राइस पर बेचते हैं। इसके लिए राज्य सरकारों की तरफ से बुनियादी सुविधाएं उपलब्ध कराई जाती हैं, ठीक है। और देश देश के दूसरे राज्यों में भी सरकार किसानों से फसल खरीदती है।
अब हमारे पास जो आता है बात, तो किसी वस्तु की अब आपका आता प्रोक्योरमेंट प्राइस क्या है। प्रोक्योरमेंट प्राइस जो होता है, पीपी जो होता है, ये वो मूल्य होता है जो अर्थव्यवस्था में बाजार में प्रचलित होता है तथा इस मूल्य पर मंडी के माध्यम से सरकार अनाज को खरीदती है और अनाज को खरीदने के बाद बफर स्टॉक में रखती है और बफर स्टॉक में रखने के साथ ही साथ इस स्टॉक को जो फूड कॉर्पोरेशन ऑफ इंडिया द्वारा चलाया जाता है और केंद्रीय आपका जो भंडार गृह है तो फूड कॉर्पोरेशन ऑफ इंडिया के बफर स्टॉक में रखती है तथा पीडीएस पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम के माध्यम से जारी कीमतों पर लोगों को, गरीब लोगों को इसको वितरित कर दिया जाता है। तो इस प्रकार जो आपका प्रोक्योरमेंट प्राइस होता है, खरीद जो मूल्य होता है, वो एक प्रकार का बाजार मूल्य होता है जिस मूल्य पर सरकार अनाज को खरीदती है, ठीक है, ताकि बफर स्टॉक मेंटेन किया जा सके। याद रखिएगा, MSP में किसानों को सुरक्षा प्रदान की जाती है, प्रोक्योरमेंट प्राइस में सरकार अपने स्टॉक को मेंटेन करने के लिए खरीदती है। कभी-कभी दोनों समान भी हो जाते हैं, ठीक है। सार्वजनिक वितरण प्रणाली में बफर स्टॉक बनाए रखने के लिए वस्तुओं को खरीदा जाता है और वास्तविक बाजार मूल्य की तुलना में व्यापारियों और व्यापार मालिकों के लिए खरीद मूल्य कम रखा जाता है ताकि बड़ी मात्रा में सामान खरीदा जा सके। अब यही खरीद मूल्य जिसको आप प्रोक्योरमेंट प्राइस कर रहे हैं, ये वसूली जो कीमतें होती हैं, ये वो मूल्य है जिस पर सरकार कटाई के बाद, आपने MSP जो होती है मिनिमम सपोर्ट प्राइस, ये फसल उत्पादन के पूर्व सरकार द्वारा जारी किया जाता है, जबकि आपका जो पीपी होता, प्रोक्योरमेंट प्राइस होता, वो खरीद जो मूल्य होता है वो सरकार क्या करती है, वो बाद में जारी करती है। और खरीद मूल्य और MSP के बीच मुख्य अंतर यह है कि MSP को बुआई से पहले घोषित किया जाता है, ठीक है, जो मिनिमम सपोर्ट प्राइस है वो बुआई के पहले घोषित किया जाता है, जबकि पीपी को प्रोक्योरमेंट प्राइस को कटाई के बाद घोषित किया जाता है। और उन्नीस सौ अड़सठ उनहत्तर से अलग खरीद मूल्य घोषित करने की कोई प्रथा नहीं है। MSP को आमतौर पर खरीद मूल्य के रूप में जाना जाता है। और अब पहले क्या था, उन्नीस, नाइनटीन सिक्सटी एट नाइन से पहले पीपी अलग होता था, MSP अलग होता था, लेकिन इसके बाद से MSP और पीपी दोनों को सेम मान लिया जाता है, दोनों को समान मान लिया जा रहा है। जब बाजार मूल्य MSP से कम हो जाता है और खरीदे गए कृषि उत्पादों को सरकारी गोदामों में रखा जाता है, पीडीएस और विभिन्न खाद्य सुरक्षा कार्यक्रमों के माध्यम से वितरित किया जाता है। तो हम लोग क्या करते हैं कि बाजार में MSP या प्रोक्योरमेंट, आप क्योंकि देखो अब दोनों एक हो गया, जब दोनों एक हो गया है तो अर्थव्यवस्था में सरकार क्या करती है, प्रोक्योरमेंट जो प्राइस होती है उस प्राइस पर अनाजों को परचेज करती है और बफर स्टॉक में रखती है और उसी को ही जारी प्राइस, जारी प्राइस वो प्राइस होता है जिस प्राइस पर राशन की दुकानों के माध्यम से अनाज मिलता। तो आप यह देखिएगा जारी प्राइस क्या है, दो रुपए किलो गेहूं और तीन रुपए किलो वर्तमान में चावल है, जो मोदी सरकार ने क्या किया था कोविड दौरान इस जारी प्राइस को शून्य कर दिया था, अर्थात शून्य मूल्य पर लोगों को अनाज वितरित किया जाए। तो इस प्रकार जारी प्राइस वो प्राइस होता है जो राशन की दुकानों के माध्यम से गरीबों को वितरित किया जाता है, उस प्राइस को हम लोग जारी प्राइस की संज्ञा देते हैं। एफसीआई क्या है, थोड़ा सा एक प्रश्न आपका बीच में आया, what is the Food Corporation of India. FCI क्या है, ये 1965 के FCI Food Corporation of India अधिनियम में बनाया गया और फूड कॉर्पोरेशन ऑफ इंडिया क्या करता है, ये अनाज का बफर स्टॉक बना के रखता है। अगर भारत में या देश में कोई भी आपदा आ जाती है तो फूड कॉर्पोरेशन ऑफ इंडिया जो बफर स्टॉक में गेहूं, चावल या अन्य उत्पादों को रखता है, उससे अर्थव्यवस्था में आपातकाल में सप्लाई करता है। तो ये हमारे पास बफर स्टॉक का काम करता है। और फूड कॉर्पोरेशन ऑफ इंडिया कब बनाया गया, 1964 में इसको स्थापित किया गया है। ठीक है, इसका एक एक्ट बनाया गया और एक्ट के अंतर्गत काम करता है। इसके तहत गरीब किसानों को हितों की रक्षा करने के लिए देश भर में खाद्यान्न वितरित करने, पहले यह खरीदती है फिर अनाज को वितरित करती है ताकि गरीबी समाप्त हो सके। तो इस प्रकार से एक स्टॉक मेंटेन रखती है, किसके लिए, अनाजों का उचित मूल्य प्रदान करने के लिए, साथ ही साथ गरीबी से लड़ने के लिए और साथ ही साथ आपदा से भी लड़ने के लिए एफसीआई की क्या होता है, एफसीआई को बनाया गया था। जारी कीमतें हम आपको बता ही चुके कि जारी कीमतें वो कीमतें होती है जिस कीमतों पर एफसीआई क्या होता है, एफसीआई अनाज को खरीदता है और इस समय MSP और एफसीआई दोनों को 1968 के बाद समान कर दिया गया है, यानी 1968 के बाद दोनों एक ही नाम से जाने जाते हैं, अर्थात दोनों एक ही मूल्य पर खरीदे जा रहे हैं। तो ये आज का हमारा टॉपिक हो जाता है। इसके अंतर्गत आज हमने न्यूनतम समर्थन मूल्य को एक विस्तृत व्याख्या किया, साथ ही साथ हमने इसके अंतर्गत ये देखा कि जारी कीमतें और MSP, Food Corporation of India, CSCP क्या है और किस प्रकार से मिनिमम सपोर्ट प्राइस का भारतीय अर्थव्यवस्था में लागू किया जाता है। That is very important part आपका हो जाता है। और सिविल सर्विस में आप एज अ सिविल सर्विस।